हेलो नमस्कार दोस्तूं स्वागते एक बार फिर से आप सभी का टूड़ेटो के इस वीडियो में दोस्तूं आज की इस वीडियो सेशन में हम राजस्तान वंदरक्सक प्रिक्साओं में पूछेगे परसुनों को हल करने वाले हैं दोस्तूं व्याक्या सईथ ये सभी परसन में आपको हल करवाने वाला हूँ बच्चे कमेंट करते हैं कि सर ये क्यूतं तो बहुत एज़ है इतने एज़ी क्यूतं थोड़ी पूछे जाएंगे तो मैं आपको बता दूँ कि सम्मंदित क्यूसन आपसे डेफिनेटली पूछे जाएंगे मैं ये नहीं कहता कि ये क्यूसन रिपीट होंगे लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि इन क्यूसनों से सम्मंदित जो भी क्यूसन बनते हैं वो आपसे डेफिनेटली पूछे जाएंगे इसलिए मैं मेरे हर वीडियो के अंदर आपको व्याख्या सहीद क्यूशन कवर करवाता हूँ वीडियो काफी इंपोर्टेंट है और देखने के बाद आप खुद को इस बात का एसास हो जाएगा कि ये सभी क्यूशन कितने इंपोर्टेंट है तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं आज का हमारा पहला क्यूशन है गुरु गोविंद सिंग का जनम कहां पर हुआ था उप्सन है जैपूर, पतना, अमरित सर, चंडिगर्ड दोस्तों गुरु गोविंद सिंग जो है ये आप सभी को पता है कि सिखूं के गुरु है और सिख धर्म के जो लोग है वो इनके अन्वियाई है तो आप सिखूं के गुरु जो है ये सोचकर आप पंजाब में सोचोगे और अमरित सर है ये इसका answer करोगे, तो यह गलत हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर सही जो answer है ये है पटना तो गुरु गोविन्द सिंह का जणम कहा हुआ था पटना के अंदर हुआ था दोस्तों यह सिखू के 10 वे गुरु है किते नमर के गुरु है दसवें गुरु है आपको याद रखना है और दोस्तों इन्हों ने काफी बड़ा काम किया था सिखूं के लिए और वो क्या है खालसा पंत की इस्तापना इन्होंने की है ठीक है तो आपको याद रखना है कि खालसा पंत की इस्तापना किस ने की तो गुरु गोविंद सिंग ने की अब दोस्तों पूछा जाए कि खालसा पंत की इस्तापना कब की तो 1699 के अंदर कब की 1699 के अंदर इसके बाद दोस्तों अगला क्यूसन पूछा गया था राजस्तान के किस जिले में अनुसूचित जनजातियों की संक्या जिले की कुल जनसंक्या के अनुपात में अधिक है देखिए एसा जिला बताना है जिसकी जो टोटल जनसंक्या है उसके अनुपात में अनुसूचित जनजातियों की जो संक्या है वो अधिक है अनुपात के अंदर अधिक है एसा जिला आपसे पूछा गया है तो यहाँ पर दोस्तों सही आंस्वर है बांसवाडा जो जिला है इसके अंदर कुल जंज संक्या के अनुपात में अनुसूचित जंजातियूं की संक्या है वो अधिक है ठीक है अब यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जाए कि राजस्तान के अंदर अनुसूचित छेतर के अंदर कितने जिल्लों को सामिल किया गया है तो दोस्तों आठ जिल्लों को सामिल किया गया है आपको याद रखना है आठ जिल्लों को इसमें सामिल किया गया है दोस्तों ऐसा के अंदर सरवादिक अनुसूचित जनजातियां निवास करती है अब यहीं से क्यूसन बन जाता है कि राजस्तान के अंदर परतिसत में सबसे कम अनुसूचित जातियां है वो निवास कौन से जिल्य में करती है तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों नागोर ठीक है नागोर जिल्य में सबसे कम निवास करती है अनुसूचित जन जातियां ठीक है अगला क्यूसन आप से पूछा गया था इसमें किस नसल के बेल करसी फारम के लिए सर्वोतम माने जाते हैं करसी फारम के लिए कौन सी किसम के या नसल के बेल सरवादिक फाइदे मंद होते हैं अगर आप में से कोई किसान का बेटा है तो जरूर उसको इस आंस्वर का पता होना चाहिए इसका सही आंसर है नागोरी दोस्तों नागोरी बेल पूरे भारत में परशिद है और करसी फारम के लिए तो ये काफी ज़्यादा महतपून है अब दोस्तों यहां से आप से पूछा जाए कि कौन सी नसल की गाई सरवादिक दू देती है तो आपको गिर नसल बताना है गिर नसल की जो गाई है ये भारत के अंदर सरवादिक दू देने वाली गाई मानी जाती है अब दोस्तों ये जो गाई है ये दिव उद्देत से गाई है इससे दो उद्देत से पूरे होते हैं इसके बेल भी ठीक होते हैं और इसका दूद होता है ये भी अच्छा होता है तो इसको दिव उद्दे से गाई भी कहते हैं इसके बाद दोस्तों क्यूसन पूछा गया था राजस्तान का राज्ये पुस्प किस वरक्स की परजाती पर लगने वाला पुस्प है मतलब कौन से वरक्स की परजाती पर ये राज्ये पुस्प लगता है ये आपसे पूछा गया आई हूप आप सब को बता है कि रोहिडा है इसका अंस्वर लेकिन दोस्तों यहां आपसे पूछ लिया जाए कि रोहिडे का जो वानस्पतिक नाम है वेग्यानिक नाम है साइंट अंडू लता ठीक है अंडू लता आपको बताना है टेकू मेला अंडू लता जो नाम है ये इसका वानस्पतिक नाम है अब यहां से एक क्यूसन और बन जाता है यहां से आपसे पूचा जा सकता है कि रोहिडे को जो है राजस्तान का राज्ये पुस्प कब गोसित किया गया तो यहाँ पर आपको बताना है 1983 के अंदर कब गोशित के आ गया है 1983 के अंदर इसको घोशित किया गया अगला क्योंसन पूछा गया था एक आप से इन में से कौन सा जीव बिल्ली की जाती का है या पूछा जा सकता है बिल्ली के कुल का है ठीक है बिल्ली पर जाती का या बिल्ली की जाती का या बिल्ली के कुल का कौन सा जीव या सदसे नहीं है जंगली बिल्ली जरक बाग या सियागोस तो यहाँ पर दोस्तों सही आंस्वर आपका जरक जो है ये बिल्ली की जाती का सदसे नहीं है या बिल्ली के परिवार का सदसे नहीं है दोस्तों बिल्ली के परिवार के कुल 6 सदसे हैं कितने सदसे हैं? 6 सदसे हैं और इन 6 के मैं नाम बताऊं तो बाग, सेर, चिता, तेंद्वा और एक ये बिल्ली और एक आपका हो गया ये सिया गोस जगुआर जो है वो भी इसी का सदस्य है, कुल 6 सदस्यों को इसमें रखा गया है बिल्ली की परजाती में इसको कैट फैमिली भी कहते हैं, ये आपको याद रखना है अगला क्यूसन पूछा गया था, अब दोस्तों अगर कोई चैनल पर नया है तो बताना चाहूंगा सब्सक्राइब जरूर करें, साथी बेल आइकन को प्रेस करें, ओल पे क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, हमने इस चैनल पर राजस्तान वनरक्सक वनपाल की बहतरीन तयारी सुरू करवा दी है आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर कर लीजिएगा और दोस्तों ये जो भी पेपर में आपको सॉल करवा रहा हूं, इनकी PDF फाइल आपको टेलिग्राम के चैनल पर मिलेगी और टेलिग्राम चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप जोइन कर लीजिएगा वेसे में टेलिग्राम चैनल पर इंपोर्ट और नोट्स, पीडिया, फाइल, MCQ टाइप क्यूशन आपको परवाइड करता रहूंगा तो चलिए दोस्तों अगला क्यूशन है, वन्य जीव सरक्षन अधिनियम किस वर्स में ये अधिनियम लागू किया गया था तो यहां पर वन्य जीव सरक्षन अधिनियम आपसे ये नहीं पूछा गया है कि राजस्तान का वन्य जीव सरक्षन अधिनियम आपसे खाली वन्य जीव पूचा गया है तो भारत का आपको बताना है और भारत ने वन्य जीव स्रंक्षन अधिनिय में पारित किया था 1902 के अंदर कब किया था 1902 में ये किया था अब यहाँ पर आपसे पूचा जाए कि राजस्तान के अंदर सबसे पहले वन्य जीव सनक्षन अधिनियम कब पारित किया गया था तो इसका दोस्तों सही आंस्वर 1950 है ठीक है 1950 में राजस्तान में सर्वय पर्थम वन्य जीव अधिनियम लागू किया था अभी जो वर्तमान में लागू है यह आपका 1902 वाला है वन्य जीव सनक्षन अधिनियम जो भारत सरकार ने लागू किया था तो काफी important question है और ऐसे question तो definitely आपसे पूछे जाएंगे अगला question है इन में से कौन सा उद्धोग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रियुक्त करता है या काम में लेता कहने का मतलब यह है कि चूना पत्थर कोन से उद्धोग में काम में लिया जाता है इसका सही answer है दोस्तों सिमेंट उद्धोग के अंदर चूना पत्थर सबसे ज़्यादा महतवर रखता है अब दोस्तों चूना पत्थर और कौन सा जो कच्चा माल है सिमेंट में काम में आता है तो इसमें दोस्तों आपका जिपसम आता है और कोईला भी सिमेंट के अंदर काम में आता है कच्चे माल के रूप में तो चूना पत्थर जिपसम कोईला ये सिमेंट के क्या है कच्चे मा जाता है यह आप सबको पता है प्लास्टरो पेरिस किस लवण से प्राप्त होता यह आप से पूछा गया है कौन से लवण से प्राप्त होता है option है चूना पत्थर जिपसम से एक वे दो दोनु से या इनमे से कोई नहीं तो इसका दोस्तु सही आंस्वर है जिपसम से ये लवन बनता है प्लास्ट्रो पेरिस का ठीक है जो डोक्टर काम में लेता है टूटी हुई हड़ी को जोडने के लिए अगला क्यूसन पूछा गया था अलवर भरतपूर छेतर में होली के अउसर पर होली के अउसर पर किया जाने वाला नरते कौन सा है दोस्तों अलवर भरतपूर छेतर का आप से पूछा गया है तो आपको सोच समझगरी जवाब देना है दोस्तों गिंदर दिया हुआ है बंब नरते दिया हुआ है चंग दिया हुआ है और गूमर दिया हुआ है अब यहाँ पर दोस्तों अलवर और भर्दपूर छितर में हुली के समय पर बम्म नर्ते किया जाता है यह आपको अच्छे से याद रखना है और दोस्तों यहाँ बात करें गिंदर्ड की तो घिंदर्ड है ये आपका सेकावाटी छेतर का नर्ते है और कब किया जाता है? हुली के समय में किया जाता है एक दोस्तों आपका गेर नर्ते है याद रखना आपको कि जो गेर नर्ते है ये कहां पर किया जाता है? तो ये दोस्तों मेवाड चेतर में कहां पर किया जाता है मेवाड चेतर में किया जाता है बाड मेर चेतर में भी किया जाता है और दोस्तों ये जो गेर नर्ते है ये भी होली के समय पर ही किया जाता है तो देखिए कितने important question बन जाते हैं इस एक ही question से अगला क्यूसन पूछा गया था आपसे राजस्तान सुनवाई का अधिकार अधिनियम कब लागू किया गया था ठीक है 2012 के अंदर राजस्तान सुनवाई का जो अधिकार है ये अधिनियम कब लागू किया था से एक तारीक पूची गई है तो ये तो जो क्यूसन है ये 2013 की भरती का क्यूसन है तो एक तरह से ये उस टाइम करंट का क्यूसन था ठीक है इसका सही आंसवर है 10 जनवरी 2012 1 अगस्त 2012 26 जनवरी 2012 या इन में से कोई नहीं तो ये दोस्तों लागू किया गया था 1 अगस्त 2012 को राजस्तान सुनाई का अधिकार अधिनियम अगला क्यूसन पूचा गया था रतन टाटा ने अपना उत्रा धिकारी किसको बनाया साइरिस मिस्तरी को अजे टाटा को मुकेश टाटा को या इन में से कोई नहीं दोस्तों रतन टाटा ने 2011 में ये गोश्ना की थी कि मेरा जो उत्रा धिकारी है वो कोन है साइरिस मिस्तरी ठीक है तो साइरिस मिस्तरी इसका सही आंस्वर है अगला क्यूसन पूचा गया प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्स में सुरू हुआ था देखो दोस्तों प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में मैंने आपको पीछे जो वीडियो बनाये थे भारत के वन्ने जीव अभ्यारणिये ये राजस्तान के वन्ने जीव अभ्यारणिये और जो भी वन्नु से सम्मंदित प्रोजेक्ट या अभियान चलाएगे उनके बारे में मैंने आपको पीछे के वीडियो में डीटेल से बता रखा है फिर भी मैं इस वीडियो में आपको इस प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में थोड़ा जरूर बताऊंगा दोस्तों ये किस वर्स में सुरू हुआ था ये आपसे पूछा गया है तो ये 1973 के अंदर सुरू हुआ था दोस्तों ये काफी इंपोर्टन्ट है जब ये 1973 में सुरू हुआ था तो 9 नए अभ्यारणे बनाए गए थे कितने बनाए गए थे नो टाइगर रिजर्वे बनाए गए थे और दोस्तों अब वरतमान में इनकी संग्या है वो पचास से अधिक है भारत के अंदर ठीक है पचास से अधिक है और दोस्तों एक यह important question बन जाता है कि जो N.T.C.A है N.T.C.A इसकी फुलफूम आपसे पूची जा सकती है दोस्तों N.T.C.A का मतलब होता है National Tiger Conservation Authority ठीक है National Tiger Conservation Authority इसकी स्थापना कब हुई थी तो दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी 2005 के अंदर ठीक है 2005 में इसकी स्थापना हुई थी किसने की थी तो प्रियावरण मंत्रा लेने ठीक है प्रियावरण मंत्रा लेने इसकी स्थापना की थी तो N.T.C.A काफी इंपोर्टेंट है इसके बारे में जरूर आप पढ़ लेना Tiger Project के बारे में भी आप अच्छे से जरूर पढ़ लेना अगला क्यूसन पूछा गया था इन में से कौन सी फसल तिलहन फसल नहीं है मतलब तिलहन की जो फसल है सोरी तिलहन की फसल आपको बता नहीं है ठीक है एक क्यूसन में ने करवाया था जिसमें पूछा गया था तिलहन की फसल नहीं है इसमें पूछा गया है कौन सी एक तिलहन की फसल है अब option बता देता हूँ अरंडी, गन्ना, मक्का, उड़द तो इन में दोस्तों आपको पता है कि जो अरंडी है ये एक तिलहन की फसल है और बाकी जो ये मक्का, उड़द है ये एक तरह से दलहन की फसलें आ जाती है अगला की उसन पूछा गया विशिष्ट पैचान संख्या योजना का नाम है विशिष्ट पैचान संख्या योजना का नाम आई थिंक सब को पता है कि आधार कार्ड को ही कहते हैं अब दोस्तों आधार कार्ड के अंक पूछ लिए जाए कि आधार कार्ड के अंदर कितने अंक भामासा के अंदर पूछा जाए तो दस अंक आपको बताना है ठीक है ऐसे कि उसन काफी बार एक्जामस में पूछे गए है ठीक है अब यहां दोस्तों भामासा है इस योजना का नया नाम आ गया है आप सभी को पता होगा कि इसको अब जन आधार कार्ड कहते हैं और राजस् से विख्यात लोक देवी कोन सी है तो आई ठीक सब को पता होगा कि चुहूँ वाली देवी किसको कहते हैं करणी माता को कहते है ठीक है और इनका मंदिर कहा है तो बिकानेर के अंदर देश नोक नामक जो जगह है यहां इनका मंदिर है और दोस्तों करणी माता का जनम कब जो लोक देवी देवता है उनके बारे में क्यूसन आपसे पूछा जाएगा तो जरूर आप अच्छे से पढ़ना और दोस्तों यहां जो चूए हैं करणी माता के दरबार में जो चूए रहते हैं इन चूएं को चारण समाज के जो लोग है वो अपने पूरवज मानते हैं यह काफी इंपोर्टेंट है कि करणी माता मंदिर के अंदर जो चूए हैं उनको अपने पूरवज कौन सी जाती के लोग मानते हैं तो आपको चारण जाती उसके अंदर बताना है तो ये सभी क्यूसन काफी important थे I hope आप सबको वीडियो पसंद आया है तो like करना और channel के support के लिए वीडियो को share जरूर करना, telegram channel को आप join करना बिल्कूल, मत बुलिएगा thanks for watching, मिलंगे next वीडियो में, तब तक के लिए, जै हिंद